सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की अपनी इस बेहतरीन स्टोरी को। अगर आप भी स्टोरीज़ की मदद से अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं स्टोरी। यहाँ पर बताया जा रहा है कि I have a friend who is 25 years old, यानी एक दोस्त है मेरा जिसकी उम्र 25 साल है, यानी मेरा एक दोस्त है जो 25 साल का है। I have a friend who is 25 years old, comes from a middle class family. अब आगे मैं उसके बारे में बता रहा हूँ कि वो एक मिडिल क्लास परिवार से आता है। Comes from a middle class family, और वो एक मिडिल क्लास परिवार से आता है। And currently doesn't have a job. एक इन्फॉर्मेशन और दे रहे हैं हम उसके बारे में कि and he currently doesn't have a job, और उसके पास हाल ही में जॉब भी नहीं है। He had been preparing for a government job for the last 4 years. तो यहाँ पर हमने had been का यूज़ किया, यानी कि वो पिछले 4 साल से क्या कर रहा था, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा था, यानी काफ़ी लंबा पीरियड है, 4 साल से तैयारी कर रहा था। तो हम बता रहे हैं कि he had been preparing for a government job for the last 4 years, वो पिछले 4 साल से गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा था। But despite his effort, effort का मतलब होता है प्रयास, तो बट डिस्पाइट, डिस्पाइट का क्या मतलब होता है, बावजूद। बट डिस्पाइट his efforts, यानी उसके प्रयास के बावजूद he hasn't been able to secure one, उसे जॉब जो है वो नहीं मिल पाई। यानी कि वो 4 साल से गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहा था, बट डिस्पाइट his efforts, लेकिन अपने मेहनत प्रयास के बावजूद भी he hasn't been able to secure one, वो एक जॉब को सिक्योर नहीं कर पाया, यानी उसे जॉब नहीं मिल पाई। यहाँ पर थोड़ी टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर जो इसकी हिंदी लिखी गई है ना वो पिछली स्टोरी की होगी एडिटिंग करते वक्त, तो थोड़े इसकी जो हिंदी है वो इसी स्टोरी की नहीं, वो दूसरी स्टोरी की है, जो थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, आगे से नहीं होगा। यहाँ पर आगे बताएं कि now he searching for a private job, अब वो प्राइवेट नौकरी की तलाश में, यानी जो अब वो क्या कर रहा है कि एक प्राइवेट नौकरी ढूंढ रहा है। Now he searching for a private job, अब वो एक प्राइवेट नौकरी की तलाश कर रहा है। अब हिंदी बिल्कुल ठीक है, अब आप नीचे भी देख सकते हो इसकी Hindi. Now he is searching for a private job, अब वो प्राइवेट नौकरी की तलाश कर रहा है। But it has been 6 months, लेकिन 6 महीने हो गए हैं। जब भी हम बताते हैं एक साल हो गया है, एक महीना हो गया है, तो इस तरीके से बोलते हैं it has been. तो यहाँ पर 6 महीने की बात चल रही है तो हम बोलेंगे but it has been 6 months, लेकिन 6 महीने हो गए हैं। And he hasn't found the right one, और उसे सही नौकरी नहीं मिली। यानी अब वो प्राइवेट जॉब ढूंढ रहा है, but it has been 6 months, लेकिन 6 महीने हो गए हैं। And he hasn't found the right one, और उसे अच्छी नौकरी प्राइवेट नहीं मिली। देखो प्राइवेट जॉब जो ढूंढते हैं हम थोड़ा कोशिश करते हैं कि अच्छी नौकरी मिल जाए। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर बताया जा रहा है कि अ फ्यू डेज अगो, कुछ दिन पहले, I met him, मैं उससे मिला, and he seemed quite distressed and worried, और वो काफ़ी परेशान और चिंतित लग रहा था।
A few days ago I met him, कुछ दिन पहले मैं उससे मिला, and he seemed quite distressed, वो काफ़ी डिस्ट्रेस्ड लग रहा था, यानी परेशान लग रहा था, एंड वरीड, और चिंतित लग रहा था। When I asked, जब मैंने उससे पूछा, ही शेयर्ड, उसने शेयर किया। हम इस तरीके से पास्ट में स्टोरी में बताते हैं कि मैंने उससे पूछा और उसने मुझे बताया, यानी बताने की जगह हम शेयर का यूज़ भी कर सकते हैं कि उसने मुझे शेयर किया जो उसके साथ प्रॉब्लम थी। तो when I asked, जब मैंने उससे पूछा, ही शेयर्ड, उसने शेयर किया यानी बताया, that despite putting in a lot of hard work and effort, तो यहाँ पर एक फ्रेजल वर्ब का यूज़ कर दिया है हमने पुट इन का, ये बताने के लिए कि मेहनत और हार्ड वर्क यानी मेहनत की है और प्रयास किया है। तो ये बताने के लिए हम कह रहे हैं कि when I asked him he shared, उसने बताया that despite putting in a lot of hard work, यानी काफ़ी हार्ड वर्क करने के बाद, एंड एफर्ट्स, और प्रयास लगाने के बाद, ही कुडंट सिक्योर, वो सिक्योर नहीं कर पाया, यानी उसे मिल नहीं पाई, ईदर आ गवर्नमेंट जॉब और अ सूटेबल प्राइवेट वन, ना तो उसे प्राइवेट जॉब मिल पाई मेहनत करने के बावजूद और ना ही गवर्नमेंट जॉब मिल पाई। He then mentioned, यानी आगे उसने मेंशन किया यानी बताया। अब आगे हम इस तरीके से बता रहे हैं कि वो अपनी कुछ बात बता चुका, फिर उसने आगे कुछ बताया, तो हम इस तरीके से कहेंगे he then mentioned, यानी उसने आगे मेंशन किया, बताया that he has now given up hope, कि वो उम्मीद हार चुका है, यानी पिछले 4 साल से नौकरी की तलाश कर रहा है, ना गवर्नमेंट जॉब मिली ना प्राइवेट जॉब। तो आगे वो बता रहा है कि he has now given up hope, कि वो अब उम्मीद हार चुका है। He feels that, अब वो ऐसा फील करता है, ऐसा महसूस करता है, he feels that neither do his parents have enough money to support a small business for him, nor does he have the courage to aimlessly wander around searching for a job. तो ये थोड़ा बड़ा हो गया, इसे अच्छे समझते हैं कि आगे वो बता रहा है कि वो उम्मीद तो खो चुका है, यानी उसके पास अब उम्मीद छोड़ चुका है वो, that he has now given up hope. He feels that, अब वो फील करता है, इस तरीके से महसूस करता है कि neither do his parents have enough money, ना तो उसके परिवार के पास इनफ यानी पर्याप्त पैसा है to support a small business for him, कि वो उसके लिए एक छोटा बिजनेस खुलवा सकें, यानी एक सपोर्ट कर सकें एक छोटा बिजनेस। देखो मिडिल क्लास परिवार के लड़कों के साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि जब उन्हें जॉब नहीं मिलती तो वे क्या सोचते हैं कि एक बिजनेस खोल लें छोटा, लेकिन प्रॉब्लम पैसे की आ जाती है। तो अब यहाँ पर यही बता रहा है कि ना तो उसे जॉब मिल पाई और he feels that, वो ऐसा फील करता है कि neither do his parents have enough money, कि ना तो उसके परिवार के, उसके माता पिता के पास इनफ पैसा है to support a small business for him, कि वो उसके लिए एक स्मॉल बिजनेस सपोर्ट कर पाए, यानी एक स्मॉल बिजनेस खुलवा पाए। Nor does he have the courage, और ना ही उसके पास हिम्मत है to aimlessly wander around searching for a job, कि वो पागलों की तरह इधर उधर नौकरी की तलाश कर पाए, क्योंकि 4 साल हो गए नौकरी नहीं मिली। तो वो बता रहा है कि ना तो उसके माता पिता के पास इतना पर्याप्त पैसा है कि वो एक उसे छोटा बिजनेस खुलवा पाए। Nor does he have the courage, और ना ही अब उसके पास हिम्मत है टू एमलेसली वंडर अराउंड, कि वो बिना वजह इधर उधर घूमे, searching for a job, job की तलाश में। He is unsure about what to do with his life. अब वो अनश्योर है, यानी उसे नहीं पता कि वो अपनी ज़िंदगी के साथ अब क्या करे। He is unsure about what to do with his life. This story isn't just about my friend, ये कहानी सिर्फ मेरे दोस्त की नहीं है। This story isn't just about my friend, ये कहानी सिर्फ मेरे दोस्त की नहीं है। इन टुडेज टाइम्स, आज के समय में, there are many young man and women who despite being educated are unemployed. तो यहाँ पर आगे मैं बता रहा हूँ कि this story isn't just about my friend, ये कहानी सिर्फ मेरे दोस्त की नहीं है। इन टुडेज टाइम, आज के समय में, there are many young man and women, यानी आज के समय में बहुत से ऐसे आदमी औरत हैं, यानी लड़के लड़कियाँ हैं, हु जो डिस्पाइट बीइंग एजुकेटेड, पढ़े लिखे होने के बावजूद भी आर अनएम्प्लॉयड, बेरोज़गार हैं। इन सच सिचुएशंस, ऐसी सिचुएशंस में हम क्या करते हैं, यानी जब हमारे साथ ऐसा हो जाता है कि ना हमारे पास कोई काम है करने को, ना जॉब है, ना कोई बिजनेस है, तो इन सच सिचुएशंस, ऐसी सिचुएशंस में we often blame the government, हम हमेशा गवर्नमेंट को क्या करते हैं, ब्लेम करते हैं, सेइंग that, ये कहते हुए, the lack of jobs is due to them, कि जो जॉब की कमी है वो उनकी वजह से है, गवर्नमेंट की वजह से है। और we use the excuse, और हम उस बहाने का यूज़ करते हैं, that we come from poor families, कि हमारा जो परिवार है वो गरीब है। यानी एक बहाना तो हम ये देते हैं कि जॉब नहीं है गवर्नमेंट की वजह से, और we use the excuse, और या हम दूसरा बहाना एक्सक्यूज़ कहते हैं बहाने को, या हम इस बहाने का यूज़ करते हैं that we come from a poor family, कि हम गरीब परिवार से आते हैं, and don't have enough money to start a business, और हमारे पास बिजनेस शुरू करने के लिए पैसा नहीं है। यानी इन सिचुएशन में हम दो चीज़ का यूज़ करते हैं, गवर्नमेंट को ब्लेम करते हैं, गवर्नमेंट को ब्लेम करते हैं ये कहते हुए कि उनकी वजह से जॉब की कमी है, और दूसरा एक्सक्यूज़ हम क्या देते हैं कि हम गरीब परिवार से हैं इसलिए हमारे पास बिजनेस शुरू करने के लिए पैसे नहीं हैं। It's true, ये सच है, मैं इस बात को बिल्कुल नहीं कह रहा कि ये बात झूठ है, ये बिल्कुल सच है। It's true that in our country, ये सच है कि हमारे देश में politics doesn't revolve around employment, हमारे देश में सच है कि जो पॉलिटिक्स है वो बेरोज़गारी की तरफ नहीं घूमती, यानी हमारी पॉलिटिक्स जो होती है देश में वो बेरोज़गारी को लेकर नहीं होती, but is often based on religious sentiments. ये किस चीज़ पर होती है? धर्म के नाम पर, जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स होते हैं उस पर होती है हमारी जो राजनीति होती है। It's also true, ये भी सच है that due to poverty, गरीबी के कारण, we can't start our own business, कि हम अपना बिजनेस भी शुरू नहीं कर पाते गरीबी के कारण, यह भी सच है। It's also true that due to poverty we can't start our own business, ये दोनों बात बिल्कुल सच है।
बट लेकिन it's also true, ये भी सच है that if we decide to do something, अगर हम कुछ करने के लिए डिसाइड कर लेते हैं, फैसला कर लेते हैं, नथिंग is impossible, तो कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता। देखो यहाँ पर बताने की कोशिश की जा रही है कि दोनों बात सच है, गरीबी और जो पॉलिटिक्स है हमारे देश की दोनों ही ठीक नहीं है, जिस वजह से हम आगे नहीं बढ़ पा रहे। लेकिन ये भी तो सच है, बट it's also true, ये भी सच है that if we decide to do something, अगर हमने कुछ करने का फैसला कर लिया है, नथिंग is impossible, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। I had a similar story 3 years ago. अब मैं अपनी कहानी बता रहा हूँ कि 3 साल पहले मेरे साथ भी यही कहानी थी, बिल्कुल ऐसा ही हो रहा था ना, मेरे पास प्राइवेट जॉब थी ना ही गवर्नमेंट जॉब थी। तो I had a similar story 3 years ago, 3 साल पहले मेरी भी यही कहानी थी। I had no way to earn money, मेरे पास पैसा कमाने का कोई तरीका नहीं था। I had no way to earn money, कोई तरीका नहीं था मेरे पास पैसा कमाने का। I didn't have a job और एनी मीन्स टू अर्न, मेरे पास कोई जॉब नहीं थी या कोई भी तरीका अर्न करने का नहीं था, पैसा कमाने का नहीं था। But then I started blogging, फिर मैंने ब्लॉगिंग शुरू की, पोस्टिंग वीडियोज़ ऑन यूट्यूब, और यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करना शुरू किया। स्टार्टेड बाइंग पेनी स्टॉक्स, तो मैंने 3 साल पहले 3 चीज़ शुरू की थी जब मेरी भी ये सिचुएशन थी ना, मेरे माता पिता के पास इतना पैसा था कि वो मुझे कोई बिजनेस शुरू करवा सकें, और ना ही मैं कोई ऐसी प्राइवेट जॉब करना चाह रहा था जो छोटी मोटी हो, और गवर्नमेंट जॉब मुझे मिली नहीं थी। तो मैंने फिर क्या किया इस सिचुएशन में, तो मैंने ख़ुद को या गवर्नमेंट को ब्लेम करने के अलावा, अपने माँ बाप को ब्लेम करने के अलावा, I then started blogging. मुझे ब्लॉगिंग का शौक़ था, जिसमें हम राइट करते हैं, आर्टिकल्स लिखते हैं, लिखना ऑनलाइन, तो उससे भी इंसान पैसा कमाता है अगर आपको ब्लॉगिंग के बारे में पता है। एक तो व्लॉगिंग होता है, एक ब्लॉगिंग होता है, तो यहाँ पर ब्लॉगिंग की बात चल रही है। तो but then I started blogging, फिर मैंने ब्लॉगिंग शुरू किया, यानी लिखना शुरू किया online, posting videos on YouTube, और यूट्यूब पे वीडियोज़ अपलोड करनी शुरू की, and started buying penny stocks, और मैंने पेनी स्टॉक्स खरीदने शुरू किए। I didn't have enough money to buy big stocks, मेरे पास ज़्यादा पैसा उस टाइम पे था नहीं कि मैं बड़े स्टॉक खरीद सकूँ। So I bought those that were less than 10 rupees, तो मैंने वे स्टॉक खरीदे जिनकी कीमत 10 रुपये से कम है। यानी अगर तुम स्टॉक इन्वेस्टिंग करना चाहते हो तो आपके पास ज़रूरी नहीं कि ज़्यादा पैसे हों, आप ऐसे भी स्टॉक खरीद सकते हो जो 5 रुपये 10 रुपये आते हैं, रिस्की होते हैं लेकिन काम कर जाते हैं कभी कभी। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि so I bought those that were less than 10 rupees, तो मैंने वो स्टॉक खरीदे जिनकी कीमत 10 रुपये से कम थी, वो आसान थे खरीदने। नोन एज पेनी स्टॉक्स, उन्हें हम पेनी स्टॉक कहते हैं जिनकी कीमत 20 या 10 रुपये से कम होती है, हम उन्हें पेनी स्टॉक बोलते हैं। एंड टुडे, और आज, आफ्टर 3 इयर्स, यानी मैंने 3 चीज़ शुरू की जो मैंने अभी बताया आपको, तो बता रहा हूँ कि 3 साल बाद आज क्या हुआ। एंड टुडे, आज, आफ्टर 3 इयर्स, 3 साल बाद, I earn around 60,000 to 70,000 rupees per month, यानी अब मैं 60 से 70 हज़ार रुपये महीना कमाता हूँ।
And the surprising thing is that, और जो सरप्राइज़ करने वाली बात है वो ये है कि I don't have a job, मेरे पास कोई जॉब नहीं है। I earn everything online, मैं सब कुछ ऑनलाइन ही कमाता हूँ। Just by using my phone, बस अपना फ़ोन का इस्तेमाल करके। सो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि तरीके बहुत हैं कमाने के। अगर हम शुरू करें, मतलब अगर हम बिल्कुल हिम्मत हार चुके हैं, हमें एक पॉइंट आ जाता है लाइफ में कि हमने डिसाइड कर लिया कि अब हमें गवर्नमेंट जॉब नहीं करनी, कोई भी जॉब नहीं करनी, अब हमें कुछ ऑनलाइन करना है क्योंकि लोग कर रहे हैं, है ना। तो आप इन्वेस्टिंग शुरू कर सकते हो। यकीन मानना, मैं सबसे ज़्यादा इन्वेस्टिंग से ही कमाता हूँ। मैं बहुत छोटे छोटे शेयर ख़रीदता था अब से 2-3 साल पहले, जो कि आज बहुत आगे पहुँच चुके हैं, काफ़ी मैं कमा भी रहा हूँ। मैंने कभी ट्रेडिंग नहीं की, हमेशा इन्वेस्टिंग ही की है। तो तरीके बहुत हैं, आप वीडियोस डाल सकते हो यूट्यूब पे, बहुत अच्छी कमाई हो जाती है यहाँ से भी, ब्लॉगिंग कर सकते हो। तो यहाँ पर इस कहानी के ज़रिए हम ये बताना चाह रहे हैं कि अगर आपके पास, आपकी सिचुएशन यही है कि आपके पास पैसा नहीं है, तो आप ऑनलाइन शुरू कर सकते हो, बहुत रास्ते हैं कमाने के। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much for watching this video friend.